नमस्कार किसान भाइयों, मैं Surya Deol फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूं की फसल की 20 से लेके 40 दिन की अवस्था पर हमें क्या-क्या कार्य करने चाहिए। किसान भाइयों, यह एक ऐसा समय होता है जिस समय पर हम लगभग अपना पहला पानी गेहूं की फसल को दे चुके होते हैं। इस समय के बाद किसान भाइयों, आपकी गेहूं की फसल के अंदर कई सारी दिक्कतें आ सकती हैं, कई सारी परेशानियां आ सकती हैं। इन सभी बातों का आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं और इन दिक्कतों से, इन परेशानियों से आप अपनी अपनी जो गेहूं की फसल है इसे किस तरीके से बचा सकते हैं, इसके बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं किसान भाइयों आपको बताना चाहूँगा कि आप इस चैनल पर खेती से संबंधित जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं, पशुओं से संबंधित जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं और मशीनरी से संबंधित जानकारियाँ आप यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप में से किन्हीं किसान भाइयों को किसी भी टॉपिक पर कोई वीडियो बनवानी चाहते हैं या फिर वह अपना सुझाव मुझे देना चाहते हैं तो आप मुझे सुझाव दे सकते हैं, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप के लिंक जो हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहां पर जाकर भी मुझे बता सकते हैं कि आप अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं। मैं बहुत जल्द आपकी सभी समस्याओं का समाधान करने की कोशिश करूंगा। तो शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, गेहूं की फसल की 20 से लेकर 40 दिन की अवस्था पर हमें क्या-क्या कार्य करने चाहिए। किसान भाइयों, इस समय पर आप अपनी गेहूं की फसल को पहला पानी दे चुके होते हैं। जैसे ही आपने पहला पानी अपनी गेहूं की फसल को दिया होता है, उसके बाद या तो कुछ किसान भाइयों की गेहूं जो है हल्की पीली पड़नी शुरू हो जाती है या फिर उनकी जो गेहूं है पूरे खेत में इकसार नहीं हो पाती, यानी कहीं पर गेहूं ऊंची हो जाती है, कहीं पर गेहूं थोड़ी नीचे रह जाती है। इस तरह की दिक्कतें आपकी गेहूं की फसल में आ सकती हैं। या किसान भाइयों, आपके खेत के अंदर इस समय पर खरपतवार भी हो सकते हैं। यदि आपकी गेहूं की फसल के अंदर खरपतवार हो गए हैं तो खरपतवार के लिए आप किसी भी एक अच्छे खरपतवार नाशी का उपयोग कर सकते हैं। खरपतवार नाशी का उपयोग करने के लिए किसान भाई आपको ध्यान दें कि सूखे में आप इसका उपयोग बिल्कुल भी ना करें। आप अपने खेत का खेत की जब सिंचाई करते हैं, सिंचाई करने के लगभग तीन से लेकर चार दिन के बाद आपको अपने खेत के अंदर खरपतवार नाशी का उपयोग करना है, जिससे कि आपके गेहूं के अंदर जितने भी खरपतवार होते हैं वह खत्म हो जाएंगे। अब यदि आपकी गेहूं की फसल किसान भाइयों पीली पड़ रही है तो पीली पड़ने की अवस्था में आपको क्या करना है और अपनी गेहूं की जो ग्रोथ है, टिलरिंग है और इसकी ओवरऑल जो उसका उत्पादन है, इसे हम किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, इसके लिए बात करते हैं। किसान भाइयों, एक बात का आप विशेष ध्यान दें, जब आपकी गेहूं लगभग 20 से लेके 40 दिन के आसपास की होती है या बीच की इसकी होती है, इस समय पर आपकी गेहूं की फसल को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास यानी कि एनपीके, इन तीनों की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। कुछ किसान भाई यहाँ पर ये कहेंगे कि हमने बुआई के समय पर इन तीनों का उपयोग किया था। बुआई के समय पर आपने इसका उपयोग किया था तो उसका रिजल्ट जो है आपको इस समय तक अपने खेत के अंदर देखने को मिल गया होगा। लेकिन इस समय पर किसान भाइयों आपकी गेहूं की फसल को दोबारा से इन तत्वों की आवश्यकता पड़ती है। अब किसान भाइयों, आपको यहाँ पर एन पी के उन्नीस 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 का स्प्रे ज़रूर ही करना चाहिए। और किसान भाइयों, एन पी के उन्नीस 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 का जो आप उपयोग करेंगे या इसका स्प्रे करेंगे तो इसे किस तरीके से करना है इसके बारे में बात करते हैं। किसान भाइयों, आप एक बात का विशेष ध्यान दें कि कम से कम एक किलो से लेके एक किलो दो सौ ग्राम आपको एन पी के उन्नीस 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 की मात्रा चाहिए और इसे आप 120 से लेके 150 लीटर पानी के अंदर अच्छे से मिक्स करके अपनी गेहूं की फसल पर आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। यदि आप इसका स्प्रे अपनी गेहूं की फसल पर करते हैं तो आपकी गेहूं की जो ग्रोथ बढ़ नहीं रही थी, ग्रोथ बढ़नी शुरू हो जाएगी। यदि आपकी गेहूं की फसल पीली पड़ गई थी तो पीली पड़ना भी बंद हो जाएगी और ओवरऑल आपकी गेहूं की जो पैदावार आने वाले समय में होगी वह बहुत ही शानदार होगी। इसलिए किसान भाइयों, 20 से लेकर 40 दिन की अवस्था पर आपको एन पी के उन्नीस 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 का स्प्रे जरूर करना चाहिए। इसके साथ साथ किसान भाइयों, यदि आप चाहें तो बायोवीटा का उपयोग भी इसके अंदर कर सकते हैं। यदि बायोवीटा की मात्रा की बात मैं करूं तो किसान भाइयों, आप लगभग 300 से लेके 400 एम एल बायोवीटा का उपयोग भी एन पी के उन्नीस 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 के साथ मिक्स करके अपनी गेहूं की फसल के अंदर कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर भी बहुत सारे पोषक तत्व दिए होते हैं जो हमारी गेहूं की फसल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। उम्मीद है किसान भाइयों, मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। यदि इससे संबंधित कुछ और कमेंट आपके हों तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या WhatsApp और टेलीग्राम में भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपको सही और अच्छी जानकारी देने की। तो किसान भाइयों, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।